हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने इंद्री हलके के बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का दौरा किया। इस मौके पर उनके साथ प्रशासनिक अधिकारी भी मौजूद रहे। उप मुख्यमंत्री ने प्रभावित गांव वासियों से भी मुलाकात की और उनसे आ रही समस्याओं की जानकारी ली। उप मुख्यमंत्री ने स्वयं ट्रैक्टर चलाकर बाढ़ग्रस्त एरियो का सर्वेक्षण किया और मौके पर ही प्रशासनिक अधिकारियों को सहायता कार्यों को तेजी लाने में आदेश दिए। इस मौके पर पत्रकारों से बातचीत करते हुए उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा कि यमुना में लगभग 50 फुट का बीच हुआ है तथा इसी प्रकार करनाल व पानीपत के हलके में भी हुआ है। इन तीनों पर काम चल रहा है और शीघ्र ही तटबंध बना दिए जाएंगे, जिससे पानी पुरानी यमुना में चला जाएगा। उन्होंने कहा कि अभी आबादी एरिया में पानी की मार नहीं पड़ी है, लेकिन खेतों में पानी बहुत ज्यादा खड़ा होने से नुकसान हुआ है। चौटाला ने कहा कि अभी नुकसान का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, लेकिन प्रशासनिक अधिकारियों द्वारा समय पर चेतावनी दे दी गई थी।
50 फीट का ब्रीच है यमुना के अंदर और आगे एक और ब्रीच अभी रिसेंटली हुआ है करनाल में और एक ब्रीच पानीपत का बताया गया है सनौली के पास। तीनों के ऊपर वॉर फुटिंग पे काम चल रहा है और मैं मानता हूं कि जल्दी हम रिंग बांध बनाकर इस ब्रीच को बंद कर पाएंगे और बंद होते ही जो रिसेंशन है पानी का वो पुरानी यमुना के अंदर से हो जाएगा।
ट्रैक्टर बंद कराना जनाब, ट्रैक्टर बंद कराओ। क्या कौन सी गाड़ी चल रही है, बंद करा दो गाड़ी।
अभी आबादी प्रभावित एरिया के अंदर तो पानी नहीं आया, मगर एग्रीकल्चर एरिया के अंदर आया है और कब तक ये ब्रीचेज रोके जाएंगे उसके बाद ही कोई अनुमान लगाया जाएगा कितना अनुमान नुकसान इस इलाके में। मगर वार्निंग टाइमली इशू कर दी गई थी, तो इवैक्यूएशन कोई पशुओं के थे और किसी के खुद के चीज़ों के थे वो ऑलरेडी हो चुके हैं। मेरा ये मानना है कि यमुना के अंदर अभी 1.5 मीटर का पानी का डाउनफॉल आया है और अगर 2-1 मीटर और डाउनफॉल आ जाता है तो इसको इमीडिएटली हम फिर सेंड करें।
तो पूरे हरियाणा के आंकलन किया जाए तो कितना नुकसान मानते हैं सर?
अभी चीका के अंदर और फतेहाबाद के रतिया क्षेत्र के अंदर दो जगह जाखल के पास भी ब्रिज घग्गर में आया है, वो कितने एरिया में प्रभावित करेगा उसको अनुमानित करना अभी बहुत अर्ली है। सिरसा ज़िले में अभी पानी पहुंचा नहीं है ऑटो हेड पर, आज शाम तक वहाँ भी अनुमान है कि 20-1 हज़ार क्यूसेक पानी घग्गर का वहाँ पर पहुँच जाएगा। उसके बाद वहाँ कैसे डाइवर्जन्स हैं या जो राजस्थान की तरफ फ्लो जाना है उसको कैसे मैनेज किया जाएगा वो भी समय बताएगा। मगर शाहबाद शहर में मैं गया था, लगभग 1.5 से 2 फुट पानी नीचे वहाँ पर आया है। अम्बाला के अंदर लगभग 4-4 फुट पानी डाउनफॉल आया है। तो ये पॉजिटिव साइंस है कि पानी नीचे जाना शुरू हो गया। मगर यही ऊपर वाले से दुआ करते कि हिमाचल में और जो हमारी शिवालिक्स की फुटहिल्स हैं इनमें और बारिश ना हो। अगर अगले 48 घंटे में बारिश नहीं होती तो लगभग यथास्थिति पे हम प्रदेश को लाभ।
इंद्री हलके में काफ़ी नुकसान हुआ सर, काफ़ी गांव चपेट में है बाढ़ की।
ऑलरेडी हमारे पास लगभग 1.25 लाख एकड़ की कल शाम तक की रिपोर्ट है। उसके बाद ये 2 ब्रीचेस करनाल और पानीपत ज़िले में हुए हैं। इससे एडिशनल जो क्रॉप लॉस होगा वो असेस किया जाए।
इंद्री से मैनपाल कश्यप की रिपोर्ट, Yugmarg TV.